तुला रासी बालों का आने बाला दिन यणी की आठ मार्च 2021 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आठ मार्च 2021 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दसमी नक्छत्र है पुर्बा साधा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सोमवार आज के दिन सुर्य उद्य का समय है 6.49 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6.25 मिनट में रितू है वसंत आज का दिन काल है 11 घंट 45 मिनट 40 सेकेंड का महिना है फाल गुन आज के दिन सुभ समय शुरू होता है 12 बज के 5 मिनट पीम से 12 बज के 55 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 12 बज के 55 मिनट पीम से 1 बज के 45 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 8 बज के 7 मिनट एम से 9 बज के 35 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आपके आने बाले शमय का पंच्यांग मित्रों इस वेडियो के अंत में आपके आने बाले शमय का अनोखा तोट का भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने बाला शमय बिहतर एबं सांदार हो सके मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आपके नौकडी के बारे में आपके जोब के बारे में दोस्तों आप में से जो भी जातक नौकडी करते हैं जोब करते हैं तो आने बाले समय में आपके नौकडी के छित्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत जयादा मिलेगा जिसके कारण से आने बाले समय में आपके नोकडी के छित्र में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा मित्रो आने बाले समय से पहले यदि आप में से कोई भी जातक कोई भी दर्सक बीमार थे तो आने बाले समय में अपने रहन सहन अपने खान पान के प्रती आपको शाबधानी बरतनी चाहिए आप में से जो भी जातक नसा पान करते हैं धुम्र पान करते हैं या सराब का सेबन करते हैं तो आने बाले समय में इन चीजों को आपको छोरना होगा क्योंकि आपके सेहत के लिए आपके सुवास्त के लिए यह बहुत जयादा जरूरी एबम आबस्यक है दोस्तों आने बाले समय में यदि आपके धन सम्पती आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामाने तोर पे ठीक रहेगा आने बाले समय में आपको पैसे कमाने का मौका अबश्य मिलेगा आने बाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था कहीं फसा हुआ था तो आने बाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का पड़ियास से आपको करना चाहिए क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अबश्य मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले समय में आपके लिए भाग्य साली अंक है तीन यनी की थिरी आपके लिए भाग्य साली रंग है केसरिया एबं पीला दोस्तों अपने समय को बेहतर बनाने के लिए आपको आज के दिन कच्चे कोईले को जल में प्रबाहित करना चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जियादा बिहतर एबं सांदार होगा तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें इबं इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद